दो चिकन के फूल वाले लेग पीस ले लिए मैंने, देखिए इस तरह से। अब इसके ऊपर हम कट लगा लेंगे। तो अच्छे से इसके ऊपर डिप कट लगाना है। इसकी साइड पलटा के दूसरी साइड भी अच्छे से कट लगा लेंगे। जब सारे चिकन पे अच्छे से डिप कट लग जाएंगे दोस्तों तो इस चिकन को हम साइड में रख लेंगे। और अब इस चिकन के लिए हम एक तंदूरी मसाला बनाएंगे। तो एक बर्तन के अंदर ढाई चम्मच मैं ले लेता हूँ दही और एक से डेढ़ चम्मच लहसुन अदरक का पेस्ट और आधा चम्मच धनिया पाउडर, एक चौथाई चम्मच जीरा और काली मिर्ची का पाउडर, एक चौथाई चम्मच गरम मसाला, आधा चम्मच लाल मिर्ची का पाउडर, दो से तीन चुटकी हल्दी, एक चुटकी फूड कलर डालूंगा नमक टेस्ट के हिसाब से और आधा चम्मच चाट मसाला। जी हाँ दोस्तों, चाट मसाला तो जाएगा ही। अब इसके अंदर एक नींबू का रस डाल देता हूँ मैं और एक से डेढ़ चम्मच इसके अंदर तेल डाल देंगे। अब सभी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेने के बाद अब इसमें चिकन के पीस डाल के अच्छे से चिकन को मसाले से कोट कर लेंगे। सारे मैरिनेशन को अच्छे से चिकन के ऊपर कोट करना है दोस्तों। अब कवर करके इसको रात भर के लिए मैं फ्रीजर में छोड़ रहा हूँ। आप कम से कम एक घंटे के लिए छोड़ सकते हैं। उसके बाद एक चिकन का पीस लेके इस तरह से मैं कोयले के ऊपर रोस्ट कर रहा हूँ। तो कोयले मैंने पहले से जला लिए थे, इसको रख देंगे आठ से दस मिनट के लिए। आठ दस मिनट के बाद इसकी साइड चेंज कर देंगे। देखिए बहुत अच्छा सा कलर आया दोस्तों। दूसरी साइड भी आठ दस मिनट के लिए पका लेंगे। फिर से इसको अल्टा पलटा के चिकन को पूरी तरह से गलने तक हम इसी तरह से पका लेंगे। और दोस्तों चिकन तंदूरी पेन की रेसिपी मैं पहले बना चुका हूँ। अगर आपको रेसिपी चाहिए दोस्तों तो मुझे कमेंट करें, मैं आपको रेसिपी सेंड कर दूंगा। दोस्तों सिंपल और आसान तरीके से चिकन तंदूरी बन के तैयार है। मेरा वीडियो पसंद आया तो लाइक करें।